हेलो फ्रेंड्स मार्सल सारफ खंडिलवाल वेलकम तो यूर्स यूट्यूब चैनल गौर्मेंट जॉब आइकन तो स्वेंट आज का वीडियो है अपकमिंग बैंकिंग एक्जाम्स को लेकर जिन्हों ने आई-पियो सार्भी का फॉर्म फिल कर दिया है उनका पेपर हुआ हो फॉर्म फिलिंग हो चुकी है और एक्जाम्स भी स्टार्ट हो चुके हैं फ्रम 3rd of August 2024 से इसी के सेक्वेंस में अपना नोटिफिकेशन ऑफिशल नोटिफिकेशन रिलीस किया था और लास्ट टेट 28th of July है वो भी कम्लिट हो चुका है तो इस्ट्विंट के इनके इक्जाम की बारी है कौन-कौन से एक्जाम साब फिल कर सकते हैं उसको फटा-फट से आज के इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे स्ट्विंट तो पहला जो एक्जाम हम आपके सामने डिसकुस करना चाहरे हैं स्ट्विंट वो है आर बेको लेकर आर बेई जॉल अबाउट दा इस तो स्ट्विंट यह एक यर्ली वेकेंसी है हर साली वेकेंसी निकलती है तो बेसिकली इसका जो ऑफिशल नोटिफिकेशन था स्ट्विंट वो आया था 25 जुलाइट 2024 को ओके इसकी फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हो चुकी है 25 जुलाइट 2024 से और लास्ट डेट तो देख लेते हैं तो ध्यान रखें रखें जो जनरल का इक्जाम होगा तो वह सबस्टीद से यो rks सो ग्रेजुए तो किसी बी बिल्लिर इस पॉर्सों चुके हैं उस follows क्लों करते हैं और तो स्ट्रेट presentations tahun होगा phase 2, वो होगा 19th of October को, और जो rest of the category बच चुकी है, उसका paper होगा 26th of October को, यह तो होगा student RBA को लेकर, इसके अलावा जो vacancies, जो line-up है, IBPS की, उसको भी देख लेते हैं, clerical, student 28th of July, last date थी, I hope आप लोगों सभी ने इसका एक form fill कर लिया है, और इसका जो paper prelims का होगा, वो 24 अगस्त, 25 अगस्त और 31 अगस्त को होगा, यह prelims exam होता है, जिसमें math, english और reasoning आती है, ओके, इसी का means होगा 13th of October को, इसके बाद PO की भी vacancy निकल चुकी है, उसको भी form filling आप कर सकते हैं, और यह paper November को, और specialist officer की भी vacancy निकल चुकी है, यह उन बच्चों के लिए है, उन candidates के लिए है, जिन्होंने अपना master specialization, मतलब basically किसमें specialization किया रखा है, जैसे MBA है, HR, एक specialization है, MBA in finance, human resource, उसके अलावा अगर किसे ना IT में specialization कर रखा हो, BCA, MCA, VITEC कर रखा हो, agriculture में हो, legal हो, law हो, यह सब specialization कहलाता है, इसकी भी vacancy IBPS निकालता है, यह फिपर होगा 9th of November को, और इसका मेंस कंड़क्ट किया जाएगा 14th of December को, तो यह तो होगा student IBPS की vacancy, इसके अलावा एक vacancy और निकले भी है, जिसे हम कहते हैं, नाबार्ड, नाबार्ड इस्ट्ट यह एक annual vacancy है, National Bank for Agriculture and Ruler Development को लेक और इसकी जो vacancy है, वो है grade A officer की, इस साल जो vacancy है, total 102 और इसकी जो form filling की जो dates है, cut-off dates है, मतलब 27 जुलाई से इसकी form filling स्टार्ट को चुके हैं, और last date होगी 15th of August, application fee जिस category में आते हैं, उसके according आपको pay करना है, selection process भी स्टुन ध्यान रखे हैं, phase 1, phase 2 और फिर interview होता है, और application mode पेपर भी online होगा, application का जो mode form filling का, वो भी online ही conduct किया जाता है, इसके अलावा student क्या age limit है, जिसमें आप paper face कर सकते हैं, minimum age criteria 21 years है, और maximum अगर आप 30 years तक के हैं, तो आप इस form को fill कर सकते हैं, और इनकी official website है, www.navart.org पे जाकर आप और भी details cover कर सकते हैं, यह है आज का वीडियो, सर्ष्पेंट आपको कैसा लगा, आपकी इस exam के बारे में और जानना चाते हैं, जरूर हमें अपने comment box मेंशन करें, आज के लिए इतना ही, that's all for the day, thank you so much.